तो इंटेडियूस कर दीजे खुद को हमारी ओडियन्स को कि आप क्या करने वाले हैं और अपने नाम के साथ इंटेडियूस कर दीजा है मेरा नाम अर्जुनियादव है और मैं भोपाल से हूँ बेसिकली और मैंने बहुत सारे रैम शोज किये हैं में बहुत सारे प्रिंट साथ किये हैं और जिम कायड किया है और बहुत सारे प्लेस किये थेटर किया मेंने दो तीन साल और अभी मेरे एक फिल्म आने वाली सत्रा को शादी है जो अनम अनम याइन प्रड cao उसमें मेरा नाम Rocky है और लाश्ट यर मेरा एक अलबम आया था टी स्रीज से दिल दीवान गया और अभी आने वाला है मेरा दिल जानिया और अभी एक बैप सीरीज भी मेंने की है कुछ और चीजें सौट लिस्टिड हैं बातचीज चल रही है तो देखो बाज़ाली है देखिए वो एलबम जो है बहुत ही रोमेंटिक है और आपको इसमें कुछ किसिंग सीन भी देखने को मिलेंगे और बहुत अच्छी लोकेशन है शिलॉंग गोहार्टी में शूट किया है और बहुत ही सौफ्ट मुजिक है तो आई तिंग लोगों को बहुत पसंद आने वाल बिल्कुल जरूर है मुझे संजलीला बंसाली जी है और यस जी जो अब रहे ने कोई ने लेकिन जैसे धूम मुवी है इस टाइब का मुझे बहुत पसंद है तो मैं चाहूंगा कि मैं यस राज प्रडेक्शन से काम करूं और वो कुछ ऐसा मुवी हो जिसमें मैं जैसे मुवी मुझे बहुत पसंद है तो उस टाइब का मुवी या कॉंसर्प्ट या कोई स्टूरी तो मैं चाहूंगा ऐसा कुछ मिले और उससे मेरी शुरुवात हो अच्छी तो 2017 में बहुत सारी फिल्म है तो ऐसी कौन सी फिल्म है जो आपकी सबसे पसंदिदा फिल्म हो और क मेरी फिल्म दो तीन रही जैसे की पदमाबत बहुत अच्छी मुवी थी क्योंकि दिखाया था कि एक कितनी समझदार लेडी कितनी बहादूर लेडी हो सकती है मतलब फीमिल कितनी बहादूर और इंटेलिजेंट हो सकती है उसमें दिखाया वो मुझे बहुत अच्छा लग मुझे बहुत ही मज़ा आया मुझे दौनों फिल्म मुझे बहुत अच्छी लगी इसके अलबा कंटेंप्रेरी में एक्टर्स बहुत अच्छा कर रहे जैसे वरूं की बात करें रनवीर सिंग की बात करें तो ऐसा कौन सा एक्टर है जिसको आप क्योंकि वो अपना काम करूंगा सभी बहुत ही अच्छी आर्टिस आज सब सीनियर है और मैं अभी झोटे चीजहें से शुरुवात कर रहा हूँ तो मैं उनसे बहुत को सीखता हूं उनकी फिल्मों से अनकी एक्टिंग से हर चीज़ से और मैं ऐसे सीखता रहूंगा और आग कि वो मुझे बहुत पसंद है उनकी हाइट लग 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 मेरे बरावर है उनकी फिटनेस बहुत अच्छी है बहुत अच्छी इंसान भी है इसलिए मैं उने जादा पसंद करते हैं आने वाले समय में वेब सीरीज के अलावा फीचर फिल्म है कौन से अपकमी प्रजेक्ट श शौर्ट फिल्म है बैब सीरीज भी और हैं तो बाच्छी चल रही है जल्दी होगा जैसे आपने कहा कि जॉन इब्राहम को आप फॉलो करते हो और फिटनेस फ्रीक है तो आप कितने बड़े फिटनेस फ्रीक है और अगर कोई टिप शेयर करना चाहिए क्योंकि समर सीजिन मैं बहुत बड़ा फिटनेस फ्रीक अपने आपको मानता हूं कि मैं लगभग 12-13 साल का तब से मैं वर्काउट कर रहा हूं और मैं लोगों को बहुत मॉटिवेट करता हूं कि वो जाएं वर्काउट करें जिम में पार्क में गार्डन में रनिंग करें कुछ भी करें अपन करके खाना है उस टाइब करने हेल्दी खाना खाएं जिसमें मिनरल्स बिटामिन प्रोटीन भरपूर हो और सुबह थोड़ा अच्छी से खाएं हेल्दी खाना फिर जो आपका लांच है उसमें थोड़ा सा लाइट करें और डिनर जो है वो काफी लाइट करें जैसे झाल कि अच्छी कि अच्छी करें लाइट करें खाना है उसमें धूड़ाएट मिनरल्स भाइट सर आपकी फिल्म दा ग्रेट लीडर आ रही है इस पर कुछ रोशनी डालिए रोशनी लीडर के साथ अपने आप चलती है और हम क्या रोशनी डालेंगे उसके उपर एक बहुत ही अच्छा विशय है इस फिल्म का महलाओं की प्रती जो है समाज में आजकल और कई गाओं में कई छेत्रों में अतियाचार होता है उनको बड़ा हवा नहीं दिया जाता इसी के दाएरे में ये कहानी बनी गई है घीरो के अपिता की भूमिका हम निबा रहे हैं और हमारी पत्नी जया जो है वो हमारी पत्नी का रोल कर रहे हैं तो ये एक हिंदी वर्जन है तो मुझे बड़ा गर्व है कि मैं इस फिल्म में काम करता हूं ग्रेट लीडर फिल्म के निर्माता दीपक सावंत हैं जो पिछले 45 वर्सों से आपके मेकप आटिस्ट हैं लोग जानना चाहते हैं कि शूटिंग पर दीपक के लिए आप दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे ग्रेट लीडर जो है उजा करके देखें और मैं उमीद करता हूं कि आपको पसंद आएगी और आपको सराहनी लगेगी दीपक जी की फिल्म के लिए ग्लोबल एडुटाजर्स ने बहुत सपोर्ट किया है इस पर आप क्या क लोबल एड़टाजर्स वर इनोवेटिव आपडोर सुलुशन